मानव जाति को शांति, करुणा और मैत्री का संदेश देने वाले तथागत गौतम बुद्ध की चलित मुद्रा में छप्पन फीट ऊंची प्रतिमा nagpur की दीक्षा भूमि पर आ गई है। जल्द ही इसे दीक्षा भूमि में स्थापित किया जाएगा। एक दशमलव सात टन वजन की यह अष्टधातु से बनी मूर्ति थाईलैंड से समुद्री मार्ग होकर यहाँ पर आई है। ये जानकारी डॉक्टर आम्बेडकर स्मारक समिति दीक्षा भूमि के अध्यक्ष भदंत आर्य नागार्जुन सुरेश ससाई ने दी। उन्होंने बताया कि थाईलैंड और म्यांमार के दानदाताओं की वजह से यह मूर्ति थाईलैंड के चोनबुरी शहर मेमनाई में गई। मूर्ति को 20 अलग-अलग भागों में विभाजित कर लाया गया है। मुंबई से nagpur तक सड़क मार्ग से यात्रा करते हुए मूर्ति दीक्षा भूमि पहुंची है। इस मूर्ति को स्थापित करने के लिए पिछले साल दीक्षा भूमि क्षेत्र में थाईलैंड के दानदाताओं की उपस्थिति में भूमि पूजन किया गया था। अब इस प्रतिमा को स्थापित करने के लिए nagpur समतार प्रन्यास के सहयोग से एक बड़ा चबूतरा तैयार किया जा रहा है। चबूतरा बनने के बाद कल पुर्जे जोड़कर पूरी मूर्ति खड़ी कर दी जाएगी। मूर्ति स्थापित करने के लिए थाईलैंड से इंजीनियर आएंगे। उन्होंने इसके लिए डिजाइन भेज दी है। मूर्ति को लाने में डॉक्टर एस के गजबी, रवि मेंढे, डॉक्टर सुधीर फुलझेले का महत्वपूर्ण योगदान रहा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।